एक और जहां प्रदेश की कमलनाथ सरकार पेड़ पौधे बचाने और पेड़ लगाने पर ध्यान दे रही है और सरकार द्वारा वनों की सुरक्षा के लिए रेंजर, डिप्टी रेंजर, नाकेदार, चौकीदार की फोर्स तैनात कर रखी है, फिर भी वनों की कटाई रुकने का नाम नहीं ले रही। उदयनगर रेंज के वन अधिकारी के जंगल में वन विभाग की बड़ी लापरवाही सामने आई है। वन विभाग के कक्ष क्रमांक छह सौ सड़सठ में लकड़ी तस्करों ने बड़ी घटना को अंजाम दिया। उदयनगर इंदौर मुख्य मार्ग पर मात्र रोड से 30 कदम की दूरी पर लकड़ी तस्करों ने 15 से 17 सागवन के हरे भरे पेड़ काट गिराए। सुबह वन विभाग के कर्मचारियों को जानकारी लगी कि बीट क्रमांक छह सौ सड़सठ से 15 से 17 पेड़ कट चुके हैं। लकड़ी तस्करों द्वारा 10 से ज्यादा सागवान के पेड़ों की लकड़ी किसी बड़े वाहन में भरकर वहां से ले जा चुके थे और पाँच से सात झाड़ों की लकड़ी काटी हुई पाई गई। सुबह वन विभाग के अधिकारी मौके पर पहुंचे और लकड़ी कटाई को ढूंढते नजर आए। करीब एक घंटे की मशक्कत के बाद वारदात की जगह पहुंचे और बची लकड़ियों की पीवीआर बनाने की कार्रवाई शुरू की। कक्ष छह सौ सड़सठ में लकड़ियां कटी हुई हैं। उस बीट के प्रभारी इंदौर से रोज आना जाना कर रहे हैं, कभी आते हैं तो कभी नहीं आते। ऐसे में माफियाओं के हौसले और ज्यादा बुलंद हो जाते हैं। Bureau report, Dabang news.